मूवी की स्टार्टिंग में हमारे मेंन गारेक्टर सैम को देखते हैं वो एक व्राइटर था और एक पब्लिकेशन के लिए वो फ्रिक्वेंट बेसिस पर काम करता था सैम नुई मुवी को देखता था और उसके स्टोरीज देकर नुई नॉवल्स बनाता था आज भी Sam को एक book की hitting लिखने थी पर उसे कोई भी idea नहीं आ रहा था बीच में वो लिखना छोड़ देता है और फिर coffee पिने के लिए घर से बाहर चला जाता है यहां में पता चलता है कि Sam को Mariana Indus Fits आते हैं यह kind of seizures की तरह होते हैं कुछ समय के लिए उसकी body अकट जाती है अभी कुछ time से Sam को ऐसा नहीं हो रहा था Sam अब coffee पिने के लिए नजदी के कैफे में जाता है coffee shop में birdie नाम की एक लड़की थी जो customers को serve कर रही थी Sam coffee लेता है और में पता चलता है कि birdie और Sam एक दूसरे को ठीक ठाक जानते थे उनमें जादा बात नहीं होती थी उन दोनों के बीच कुछ बात हो रही थी तो यह वह वर एक customer आ जाती है दोनों को अपनी बात वही पर रोकनी पड़ती है Sam वेर अपने office जाता है वहाबर अपने writing के साथ customers को भी उसे attend करना था जो भी वहाबर books लेने के लिए आते थे तो Sam को उने sign देनी पड़ती थी वहाबर Sam की old friend Marina आती है कुछ समय पहले उसकी marriage हुई थी और अब वो pregnant थी मरीना सैम से उसकी family के बारे में पूछती है Sam कहता है कि मेरी शादी नहीं हुई Sam की कोई भी girlfriend भी नहीं थी तो अकेला ही रहता था और kind of introvert था Sam के बहुत ही कम friends थे Sam से ज़ादा contact नहीं रखते थे क्योंकि Sam introvert था और बहुत ही boring था एक दिन सैम काफे में वेटा हुआ था वहाँ पर birdie आती है आज birdie काम पर late हो गई थे Sam उसे coffee मांगता है हमें पता चलता है कि birdie अपने काम पर हमेशा late हो जाती थे Sam फिर से उसे बात करने की कोशिश करता है पर unfortunately वहाँ वर एक बहुत ही rude customer आ गया उसे अंट्रेंट करने की वज़े से birdie उसे दूर चली के एक दिन सैम फिर सही सही coffee के लिए गया पर वहाँ पर birdie नहीं थी उसके नाम पर जेरान नाम का आत्मी था जो cafe काप समाल रहा था Sam उसे बुछता है कि birdie कहाँ पर है वो गयता है कि birdie को fire कर दिया गया है उसे बहुत रूडली बात कर रहा था कहता है कि birdie हमेशा लेट आती थी उसी वज़े से काम से उसे निकाल दिया गया सारी बाते फिर साम अपने friends Elliot को बताता है कि वो फिर से cafe कया था और आज उसे birdie नहीं मिली एलिट उसे कहता है कि तुम्हें उसे facebook पर सर्च करना चाहिए याड़ा साम को अच्छा लगा वो birdie को facebook पर ढूण लेता है साम birdie को बहुत time से like करता था पर वो इंट्रोयट था और इसी वज़े से उसे कुछ बात नहीं कर पाता था वो birdie की profile को देखने लग या वहाँ से उसे बता चलता है कि birdie को guitar बजाने वाले लड़के बहुत अच्छे लगते है साम फिर guitar सिखने का decide करता है next day साम guitar सिखने के लिए जाता है तो वहाँ पर जो guitar सिखा रहे थे वो कुछ notes प्ले करते है साम भी इस notes को play करने की कोशिश कहता है साम को थोड़ा सा भी आनी रहा था टीचर समझ जाते कि साम को guitar बचाने में कोई भी interest नहीं है उसे बुछते कि तुम्हें सब सी क्यों रहे हो कि तुम्हें पैसा चाहिए या fame चाहिए या फिर तुम किसी लड़की के लिए कर रहे हो साम कहता है कि मैं एक लड़की को इंप्रेस करने के लिए कह रहा हो टीचर उसे कहते है कि तुम्हारा motivation ऐसा नहीं होना चाहिए तुम्हें actual पर guitar पर focus करना चाहिए साम फिर से birdie की profile को surf करता है उसे बता चलता है कि birdie को बहुत सारी चीज़ों में इंट्रेस्ट है birdie को evolution की books में इंट्रेस्ट था तो सैम भी लावरी जाकर evolution की बहुत सारी books पढ़ने लगता है birdie को french cuisine अच्छी लगती थी तो सैम वो भी सिखने लग जाता है सैम बहुत बार कैफे में जाया करता था क्योंकि से लगता था कि शायद birdie उसे वहाबर फिर से दिख जाए birdie कभी भी वहाबर आती ही ने जेराल भी सैम को नोटिस करने लग था सैम को ये भी पता चलता है कि birdie को जूडो पसंद है फिर वो जाकर जूडो भी सिखने लग था पर इसमें वो बहुत मार खाता है birdie को जो music पसंद था इसके CD भी उसने order कि और वो सब कुछ सुनता है एक दिन जब वो ऐसे ही कैफे में वेटा था तो birdie अपनी salary लेने के लिए आई जरार बर्डी को गहता है कि एक लड़का तुम्हारे बारे में पूछ रहा था और तुम्हारे पीछे ही है साम ये सुनकर छुप जाता है birdie उसे देख नहीं पाती और फिर वहाँ से चली जाती है साम फिर पूरे दिन अपने कामों के साथ वो सारी स्किल्स सिखने की कुशिश करता है जो birdie को बहुत पसंद है ये लिए ये सब करते हैं उसे notice करता है ये लिए उसे गहता है तुम्हें directly birdie को facebook पर message करना चाहिए साम को idea अच्छा लगा और गहता है कि मैं उसे message क्या करूंगा साम ने विर birdie की facebook profile पर एक new post देखे इसमें वो एक comedy show में जाने वाली थी इसमें उसने बताया था कि comedy play पर वो जाने वाली है साम भी फिर decide करता है कि वो भी वही play देखने के लिए जाएगा नेक्स इन्वम साम को टेटर में बेटा हुआ देखते हैं उसे वो play बिलकुल भी funny नहीं लग रहा था पर birdie के लिए इस play को enjoy करता है play खतम होने के बाद साम ने birdie को approach करने की कुशिश किये पर birdie उसे कुछ भी reply नहीं देती है क्योंकि उसे वो सुना यह नहीं दे रहा था वहावर बहुत सारे लोग थे बडी ने एक ड्रिंक बाई किया तो सैम भी वही ड्रिंक बाई करता है बडी के जैसे यह ड्रिंक होलने की ऊख कुशिश करता है पर उसके हाथ से यह ड्रिंक की बॉटल नीचे गिर गई सैम बहुत ही नर्वस था और इसी वाज़े से उसे गड़वर्ड हो रही थी यह सारी जीसे बडी नोटिस करती है वो दोनों बात करने लग गया और बातों बातों में सैम अपने सारे होबी इंट्रेस्ट के बारे में बड़ी को बताने लगता है यह सब को जोट था क्योंकि बड़ी के जो भी इंट्रेस्ट है उसी के बारे में वो बात कर रहा था ताकि उससे इंपरेस्ट हो जाए बड़ी उसके बातों में इंट्रेस्ट ले रही थी तब वहाँ बर प्ले की लीड आ जाती है और बर्डी साम को उसे appreciate करने के लिए कहती है साम को play में थोड़ा सा भी interest नहीं था पर फिर भी वो कुछ भी बोल कर play की तारिफ करने लग क्या था इससे सब कुछ बहुत ही awkward हो जाता है साम बर्डी से कहता है कि मैं तुम्हारे लिए dinner बना सकता हूँ यह देखकर बर्डी को बहुत ही अच्छा लगा और इसके साथ dinner के लिए मान जाती है अगली दिन साम अपने घर को बहुत ही अच्छे से prepare करता है ताकि बर्डी उसके room से भी impressed हो जाए उसने बर्डी का बहुत time तक wait किया पर वहाँ पर आई ही नहीं थोड़ी दर में बर्डी उसे call करती है कहती कि मेरा ex Tony injured हो गया था और इसी वज़े से उसे लेकर में hospital में आई हुई हो वो कहती कि कल में ballroom dance attend करने वाली हो साम कहता है कि मैं भी वहाँ पर तुम्हारे साथ आ सकता हूँ इसके बाद next day साम एक proper trace में आता है यह kind of seniors का डांस था और यहाँ पर कोई भी competition नहीं था वो दोनों फिर से बात करने लगके साम वही चीज़ों के बारे में बात करता है चो बर्डी को बहुत अच्छी लगती थी वो उसे कहता है कि मुझे judo बहुत पसंद है बर्डी इस बात पर हसने लगके साम बुछता है कि हुआ क्या बर्डी कहती कि मेरे parents के dog का नाम judo है और मुझे बहुत पसंद है इसी वाज़े उसने अपने profile पर भी I love judo लिखा था बेचारे साम को बिना किसी reason की मार खाना पड़ा था next day morning में हम देखते पर गुक्ति साम को पता चलता है कि बर्डी परटी के रिकेले जा रही है Sam भी उसके पीछेबीचे पर शॉप में चला जाता है क्योंकि उससे के साथ time spent करना था इसके बात साम बर्डी के साथ पार्क में भी जाता है बर्डी फ्री में कपल्स के स्केच बना रही थी सैम उसे बुछता है कि तुम फ्री में क्यों बना रही हो बर्डी गयती है कि सकसेज मेरे लिए एक मीत है मुझे जो पसंद है वही मैं हमेशा करना चाहती हूँ यही उसके लिए एक real happiness था स्केच करने के बाद उदोनों घर जाने लगते है बर्डी सैम को गाल पर खिस करने की कुशिश करती है पर गलती से उसे लिप पर किस कर लेती है इसके बाद उदोनों actually किस करते है वो दोनों एक दुसरे से बहुत attracted थे वो दोनों फिर एक दुसरे के साथ काफी टाइम्स पेंट करने लगते हैं रात में दोनों एक पार में आए वहाँ पर बर्डी का एक स्टोनी भी आता है टोनी ऐसे ही कभी-कभी यहाँ पर कैजूली गाना गाता रहता था वो आज भी गाना गाने का डिसाइड करता है बर्ड लेसे ही गाना स्टार्ट होता है तो यहाँ से निकलने के लिए सैम ने गिटार की स्ट्रिंग को बहुत ही जोर से बजाया जिससे तूट जाती है वो प्रिटेंड करता है कि उससे गलती से तूट गए इसके बाहर तो अपनी सीट पर जाकर बैट कया बर्डी और वो यहाँ बर्डी पता थी है कि उसके पैरेंस हमेशा से हीपी इस दे इसी वज areas बहुत ही वीर्ड सा नाम बर्डी रखा कुछ दैर बाथ सब लोक्क करने लगे सैम डहीं करता था ऐलेट सैम के पास आकर समोक करने लगती है और इसी वज़गे से सैम की हार्ट मीट बढ़ अचनल की वो Sam से उसके पैनिक का रीजन पूछती है Sam गयता है कि मुझे स्मोकिंग से प्रालोम है उसे लगता है कि अगर Birdie को पता चला कि स्मोकिंग से उसे प्रालोम है तो शायद Birdie उसे छोड़ कर चली जाएगी यह लेट की Girlfriend कहती है कैसा नहीं होगा तुमें एक बहुत अच्छे लड़के हो और Birdie तुमें कभी भी छोड़ कर नहीं जाएगी अब Sam फिर अपने पैरेंट्स के बारे में Birdie को बताता है कहता है कि वो एक दूसरे से अलग-अलग हो गए थे वो अभी भी उन पर नारास था और इसी वज़े से अपने मॉम से बात नहीं करता Birdie उसे सिंपताइस करती है वो दोनों किस करने लगके और इसके बाद वो दोनों इंटिमेट हो जाते है नेक्स मॉनिंग Sam अपने घर पर आता है अपने नौवल पर फोकस करता है वो एक नूव स्टोरी लिख रहा था जो एक्च्वल में उसके और बर्डी की बीच में हुआ था इसी के रिलेटेड ये स्टोरी थी उसके कारक्टर बहुत ही सिमिलर थे Sam ने अपने जप्टर्स लिखकर अपने बॉस को भेज दिया बोस जब देखते हैं तो उनका उसे कॉल आता है वो गहते हैं कि तुम्हारी स्टोरी बहुत ही अच्छी है उसे वो बहुत एप्रेशेट करते हैं Sam को इस सुनकर बहुत ही अच्छा लगता है उन्होंने कहा कि आगे की स्टोरी लिखना स्टार्ट कर दो इसके बास Sam जादा से जादा टाइम बर्डी के साथ बिताने लग गया वो उसके साथ हर जगा पर जाता है Sam उन सभी चीज़ों को प्रैक्टिस करता है जो बर्डी को अच्छी लगती थी उन सभी चीज़ों को मास्टर करने की कोशिश करता रहता है एक राद जब Sam की आखे खुली तो Elliot और उसकी girlfriend का जगड़ा चल रहा था वो Elliot से बुछता है किसका reason क्या है वो गयता है कि मेरी girlfriend मुझे बहुत ही control करती है वो ही सब चीज़े करने के लिए मुझे मजबूर करती है जो उससे अच्छी लगती है उसकी सारी चीज़ों में मैं मेरी खुद की identity लॉस कर रहा हूँ यह जब Sam सुनता है तो उसने realize किया कि उसने जो भी सारी चीज़े किये जो भी वो learn कर रहा है इस सब को जो बर्डी के लिए कर रहा है इसमें वो अपनी खुद की personality को सकता है जो elite के साथ हुआ था नेकसें में हम Sam और बर्डी को dance करता हो देखते है बर्डी Sam को बताती है कि कल मेरे parents आने वाले है तुम्हें उनसे मिलना चाहिए Sam पुछता है कि तुम मुझे उनसे introduce क्यों करना चाहती हो बर्डी कहती है कि मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ उससे प्यार करने लग गई थी Sam को बहुत अच्छा लगा और दोनों फिर kiss करते है जो भी हो रहा था इस सब कुछ फिर Sam घर आकर अपनी story में add करता है यह story उसने अपने boss को send कर दी मौर्निंग में फिर Sam के boss उसे call करते है कहते है कि तुमने मुझे जो story का last chapter भेजा है वो बहुत ही amazing है story की ending को लेकर बात करने के लिए Sam को बुला रहे थे Sam एक date fix करकर उनसे मिलने का decide करता है Sam birdie के साथ एक जगा पर गया जोसके friend का workplace था वह चारों दरब birdie को जो favorite artist पसंत है उन सब की bending लगी हुई थी Sam initially दो उतना ज़ादा react नहीं कहता पर धिरे धिरे birdie के सवालों का बहुत ही misleading और उल्टा जवाब वो देने लग गया था birdie सोचने लगती है कि आज Sam को हुआ क्या है इस चीज़ की वज़े से Sam के novel का थोड़ा सा मजाक उड़ाती है इस बात पर Sam बहुत ही serious हो जाता है वह लगता है कि birdie उसके writer होने का मजाक उड़ा रही है birdie का ये intention नहीं था उससे माफी मांगती है तो गहती कि मैं तुमें कभी भी hurt नहीं करना चाहती थी Sam बहुत ही जादा गुस्सा हो गया था Sam birdie से बुझता है कि मेरा favorite artist कोन है मुझे क्या desert पसन है क्या तुम्हें इस सब चीज़े पता है birdie को इन सब questions के answer पता नहीं थे Sam कहता है कि तुम्हें सिर्फ उनी चीज़ों से फरक पड़ता है जो तुम्हें पसन है मुझे क्या अच्छा लगता है में क्या चाता हो इस सब के बारे में तुम्हें पता ही नहीं है इन सब चीज़ों को लेकर उन दोनों में fight होने लगके Sam birdie से indirectly कह रहा था कि अब उन दोनों को अलग हो जाना है Nixon में उन दोनों कार से खर जा रहे थे दोनों रो रहे थे दोनों ने एक दुसरे से अलग होने का decide कर लिया था Sam अपने घर के लिए उतर जाता है और birdie से बिना बात किये अपने घर की तरफ चला जाता है Sam अपनी identity को लेकर बहुत insecure हो गया था Birdie को impress करने के चक्कर में उपूल गया था क्यों खुद कोन है इन्ही सब reasons की वज़े से उसने उससे break up कर लिया Next day Sam अपने boss से मिलने के लिए क्या वो गया था कि मुझे story की ending change करनी है वो अब last में दोनों characters का break up दिखाना चाहता था उसके साथ जो issues थे जिस वज़े से उनकी relationship end हुई थी यही सब चीजे अब वो story में भी डालने चाहता था Boss कहते हैं कि ऐसा करने की कोई भी जरूरत नहीं है यह दोनों characters बहुत ही अलग-अलग है पर फिर इस वज़े से relationship को end करना है सही नहीं होगा कभी-कभी दो अलग-अलग लोग भी एक दुसरे के साथ आकर बहुत ही खुश रह सकते है सैम जब यह बात सुनता है तो उसे realize होता है कि उसने गलती कर दी है वो फिर अपने भी love story के ending change करने का अब decide करता है सैम office से भागते हों निकल गया और birdie के पास जाने लग या उसे पता था कि आज वो ballroom dance के लिए आती है उसे taxi नहीं मिल रही थी तो जहाँ पर ballroom का dance था वहाँ पर सैम भागते वागते आ गया birdie dance करने ही वाली थी पर दभी वहाँ पर सैम पहुच जाता है वो birdie की तरफ आने लग या वाँ पर हम Elliot और उसकी girlfriend को भी देखते है उनके बीच में भी सारी चीज़ अब normal हो चुकी थी उन दोनों को साथ में देखकर सैम को बहुत अच्छा लगता है वो दोनों सैम को birdie के साथ dance करने के लिए motivate करते है अब सैम birdie के पास क्या वो उसके लिए जो भी feel करता था इस सब कुछ उसे पता देता है वो ये भी कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हो birdie भी उसे प्यार करने लग गई थी और इसी वज़े से उसे माफ कर देती है वो सैम को confess करती है जो भी चीज़े उस फेस्बूक पर लिखा करती थी ये जानबुश कर लिखती थी उसे पता था कि सैम ये सब रीड करकर वही चीज़े करने की कुशिश करेगा और जानबुश कर उसका मजाग लेने के लिए उस सब चीज़े अड़ कर रही थी उसे बहुत पहले ही पता चल गया था कि सैम उसे लाइक करता है इस बात पर सैम और बर्डी दोनों ही असने लग जाते है वहाँ पर एक बुड़े अंकल बहुत गुसा थे क्योंकि बर्डी ने उन्हें एक डांस प्रॉमिस किया था इसके बात सैम और बर्डी ये दोनों डांस करते है सैम उसे माफी मांगता है और अब वो दोनों किस करते है इसे एक ब्यूटिफुल से मुवमेंट के साथ एक मुवी इंड हो जाती है अगर आपको एक्स्पेशन चलगता है तो इसे लाइक और गमेंट जरूर करती जाएगा बहुत सारे मुवेंट लेकर आते रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब करती जाएगा और बेल अडिवेशन आइगा उन्हें मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और इनमों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया है